आज हम एक सरूरी और ट्रैक्टिकल टॉपिक पर बात करेंगे रोजकार में इसलामिक वैल्योज को कैसे शामिल करें इसलाम एक कम्प्लीट वे ओफ लाइफ है जो हमारे हर दिन के काम और प्रोडेक्टिविटी को गाइड कर सकता है इस वीडियू में हम देखेंगे कि कैसे हम अपने रोजाना की जिम्दीगी में इसलामिक वैल्योज को इन्टिडेट कर के इतनी प्रोडेक्टिविटी को इंहेंस कर सके नम्पर उन, understanding इसलामिक वैल्योज इन प्रोडेक्टिविटी पहले हमें समझना जरूरी है कि इसलाम में क्या वैल्यूज है और ये हमारी रोजमर्ण की जिंदेगी और काम में कैसी मददगार हो सकती है लाम का मूल वैल्यू जैसे इमान, तक्वा, ओनेस्टी, डिसिप्लेन और टाइम दिनेज्मेंट हमारे लिए बहुत एहमियत रखता है हर काम शुरू करने से पहले इसलामिक टीचिंग्स में इंटेंशन यानि नियत का बहुत बड़ा इंपोर्टेंस है जब हम अपने काम को बिस्मिल्ला कहकर शुरू करते हैं तो उसका हर आमाल अलागी रजा और बरकत के लिए मक्सूर होता है तो हर काम में अपना इंटेंशन ट्लेयर रखे और बिस्मिल्ला पढ़ कर शुरू करें शाल्ला उसमें बरकत शरूर होगी नमबर थ्री टाइम मनेजमेंट यानि वक्त इसलाम में वक्त की बड़ी एहमियत है अल्हा सुबाना ताला ने कुरान में हमें वक्त की एहमियत का इजहार फरमाया है नमास की पावंदी रुजाना के कामों को वक्त पर अंजाम देना और अपने वक्त की कीमत को समझना भी इसलामिक वैलियूस का एक ज़रूरी हिस्सा है वक्त की पावंदी इसलाम में एक अजीम सिपार है नमास की पावंदी से लेकर हर काम को वक्त पर करने की तल्कीन दी गई है नमास जो मुसल्मान की रोहानी और दीन का एहन हिस्सा है उसकी वक्त पर अदाईगी भी एक इंतिहान है हमारे वक्त के इस्तिमाल का में अपने दिन को तक्सीम करने में टाइम मनेजमेंट को कैसे इंकोरेट कर सकते हैं इस पर हम बात करेंगे जाना के पास को और्गिनाइज करना उसको प्यूरिटीज के मुताबिक सेट करना और उसको एफिजेंटली कम्प्लीट करना भी इसलाम की तल्कीम है इसके जरीए हम अपनी जिन्दगी को बेहतर तरीके से गुजार सकते हैं और अपनी दिनी और दुनियावी मकसद को भी पूरा कर सकते हैं मनेजमेंट के जरीए हम अपने हर काम को बराबर और बेहतरी तरीके से अनजाम दे सकते हैं इसी कि हमारी जिंदेगी में बरकत हो और हम अपने मकसद तक तोजने में कामियाब हो सके नमबर फूर शिखिंग नॉलेज यानि इल्म कामिक वेलियोज में इल्म हासिल करना भी बहुत ज़रूरी है तो मुसल्मान को अपने रोजमर्ण की जिंदगी में नॉलेज सीखने और अपने स्केल को डैवलप करने के लिए मोटिविट किया गया है इमोरी प्रोडेक्विटी को नॉल जस्ट इंप्रूव करता है बलकि हमें अपनी कामों को बहतर तरीके से करने की सलायत भी देता है नमबर फाइड इंटिग्रेटी एंड ओनेस्टी यानि अमानत और सच्चाई अमानत का मतलब है कि जब कोई चीज की जिम्मेदारी आप पर आती है तो उसको पूरी सच्चाई और इमानदारी से अदा करना जब हम अपने काम में honesty और integrity रखते हैं तो हम not only अपने काम को improve करते हैं बलकि दूसरों के साथ भी एक अच्छे तरीके से deal करते हैं honesty यानि सच्चाई से मुराज यही है कि हम हमेशा सच बोलते हैं और जूत से बचते हैं जब हम दूसरों की अमानत को पूरी तरह से अदा करते हैं तो हम उसकी expectation को पूरा करते हैं और उसके trust को maintain करते हैं यह हमारी professional reputation और productivity को भी बहुत बड़ा role play करता है जब हम अमानत और सच्चाई के principle को अपनाते हैं तो हम अपने आप को morally strong and responsible मिसूफ करते हैं इसकी साथ ही लोग हमें इज़त देते हैं और हमारे साथ business और personal relationship में भी भरोसा रखते हैं लामी टेंचिंग्स में ये सिफायाते not only individual के लिए ज़रूरी है बलकि society और community के लिए भी एक strong foundation provide करते हैं इसी तरह अमानत और सच्चाई के principle को जिंदगी में अमाल करके हम अपने आप को बेहतर इंसान बनाते हैं और एक अच्छी society का हिस्सा बनाते हैं नमबर 6 reflection and self improvement यानि ततबूर एंड तस्किया Islamic values के हिसाब से अपनी जिंदगी को बार बार review करना और अपने अमाल को improve करना भी ज़रूरी है ततबूर reflection और तस्किया यानि self purification के जिरू हम अपनी mistake को समझ सकते हैं और बहतर इंसान बन सकते हैं जो कि हमारी productivity और self growth को भी enhance करता है तो friends ये था मेरा exploration भूसकार भी Islamic values को कैसे शामिल करने के उपर Islamic values को अपने हर दिन के काम में incorporate करने से हम अपनी productivity को ही नहीं सिर्फ improve कर सकते हैं बलकि एक बहतर इंसान बनने में भी कामिया भी पा सकते हैं अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को प्लीज लाइट करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए तो मिलते हैं वो नेक्स वीडियो में दौाओं में ज़रूर यात रकिए ताला अभी